ज़्यादातर दावतों में hyderabadi dalcha को सर्व किया जाता है बघारे चावल या ज़ीरा राइस के साथ। बहुत टेस्टी और लाजवाब जायके से भरी हुई ये रेसिपी बनती है। तो इस hyderabadi dalcha को हम बनाएंगे तीन दालों के साथ। पहले लेंगे एक चौथाई कप चने की दाल, एक चौथाई कप है अरहर की दाल या तुअर की दाल और एक चौथाई कप लेना है मूंग की दाल। ये दालों को अच्छी तरह से धोकर हम आधे घंटे के लिए भिगो देंगे और इसके बाद हमें इसे प्रेशर कुकर में डाल लेना है। दाल के साथ ही डालेंगे एक मीडियम साइज़ की प्याज मोटी चॉप की हुई, एक छोटा टमाटर है मोटा चॉप किया हुआ, थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया और पुदीने के पत्ते डाल लेंगे, हल्दी डाल लेंगे आधा चम्मच, एक बड़ा चम्मच Kasuri Methi डालना है और एक चम्मच नमक डाल लेते हैं। पानी दाल का तीन गुना डाल लेंगे। अगर दाल एक कप भीगने के बाद हो रही है तो हम तीन कप पानी इसमें डाल देंगे। ढक देते हैं इसे और दो सीटी आने तक हमें इसे पकाना है, या फिर आप इसे मीडियम फ्लेम पर पका लीजिए पंद्रह मिनट के लिए। अब सारा प्रेशर रिलीज़ करके ढक्कन को खोल लेते हैं। दाल को हमें बहुत ज़्यादा एकदम पेस्ट की तरह नहीं गलाना है, हल्की से ये खड़ी रहे तो दालचा में बहुत अच्छी लगेगी। तो हल्के से इसे चम्मच से चला लेंगे। जो कसर बची है दाल में ये मसालों के साथ पककर पूरी हो जाएगी। अब दालचा में डालने के लिए हम लेंगे तीन से चार सौ ग्राम लौकी, दूधी या इसे कद्दू भी कहा जाता है। तो इसे छील कर थोड़े बड़े पीसेस में काट लेंगे। अब दालचा बनाने के लिए एक चौथाई कप तेल लेंगे। तेल मीडियम फ्लेम पर गर्म हो जाए फिर इसमें हमें डालना है एक चम्मच ज़ीरा। ज़ीरे को गर्म तेल में आधे मिनट के लिए चटक जाने देंगे। फिर इसमें डालेंगे तीन से चार लौंग, आधा चम्मच काली मिर्च, दो है हरी इलायची, दो है सूखी लाल मिर्च और एक है दालचीनी का टुकड़ा। खड़े मसालों के साथ ही डालेंगे एक छोटी प्याज बारीक चॉप की हुई। अब प्याज को फ्राई कर लेते हैं, हल्का सा इस पर गोल्डन कलर आ जाए। इसके बाद इसमें डालेंगे एक बड़ा चम्मच अदरक लहसुन का पेस्ट। अदरक लहसुन के पेस्ट का कच्चापन जाने तक इसे करीब आधे से एक मिनट तक चलाते हुए पका लेते हैं। इसमें अब एक मीडियम साइज़ का टमाटर रफली चॉप करके डालेंगे। पाउडर मसाले में डालेंगे एक चम्मच धनिया का पाउडर, एक चम्मच डालना है तीखी वाली लाल मिर्चों का पाउडर, आधा चम्मच डालेंगे हल्दी का पाउडर और आधा चम्मच डालते हैं गरम मसाले का पाउडर। नमक मैं बस थोड़ा सा और डाल रही हूँ इसमें मसालों के हिसाब का। अब चलाते हुए हमें ये मसाले को अच्छी तरह से भून लेना है। टमाटर सॉफ्ट हो जाए तब तक हम ये मसाले को अच्छी तरह से भून लेते हैं। अब जो लौकी हमने काट कर रखी हुई है ये सारी इसमें डाल देंगे। लौकी डालने के बाद इसे मसालों के साथ करीब एक से डेढ़ मिनट के लिए भून लेंगे मीडियम फ्लेम पर। इसमें अब एक कप पानी डाल देंगे और लौकी को हमें पकने देना है करीब छः से सात मिनट के लिए मीडियम फ्लेम पर। लौकी को बहुत ज़्यादा नहीं पकाएंगे क्योंकि दाल के साथ भी ये पकेगी। अब ढक्कन हटा लेते हैं। लौकी फिफ्टी टू सिक्सटी परसेंट पक चुकी है। दाल जो हमने रेडी करके रखी है ये सारी इसमें डाल देंगे।
साथ ही इसमें इमली का पानी भी डालना है, तो करीब एक चौथाई कप इमली का पानी इसमें डालेंगे। थोड़े से बारीक चॉप किए हुए धनिया के पत्ते ऐड करेंगे और दो से तीन हरी मिर्चें बीच से स्लिट करके डालेंगे। तीखी हरी मिर्चों का फ्लेवर बहुत अच्छा लगता है दालचा में। अब ढक्कन लगा देंगे। दालचा को अब पकने देंगे हम 10 मिनट के लिए मीडियम टू लो फ्लेम पर। इस तरह पकाने से लौकी एकदम पककर सॉफ्ट हो जाएगी और दालें भी मसालों के साथ अच्छी तरह से घुल मिल जाएंगी। तो बस 10 मिनट हो चुके हैं, अब ढक्कन को हटा लेते हैं। फ्लेम को बंद कर देंगे। hyderabadi dalcha बनकर रेडी हो गया है। मैं इसे सर्व कर रही हूँ बघारे चावल के साथ। आप चाहें तो इसे कोई भी ड्राई ग्रेवी के साथ, चावलों के साथ सर्व कर सकते हैं। बेहद चटपटी, मज़ेदार, बहुत ही आसान ये hyderabadi dalcha की रेसिपी बनकर रेडी होती है।